दोस्तों, यह दिव्य पुष्प देखकर आप इसे पहचान तो ज़रूर गए होंगे। हाँ, आपने एकदम सही पहचाना, यह सदाबहार के पुष्प हैं। ये हमें सड़क के किनारे, पार्क में कहीं पर भी आसानी से मिल जाते हैं, जो साल भर फूलों से भरे पूरे होते हैं, इसीलिए इन्हें सदाबहार कहा जाता है। हम इन्हें बहुत साधारण पौधा मानते हैं क्योंकि हमें इसके औषधीय गुणों के बारे में नहीं पता होता है। सदाबहार के पुष्प तथा पत्तियाँ डायबिटीज़ से लेकर बहुत सारी बीमारियों को ठीक करने के लिए उपयोगी होती हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता होता है कि ये हमारे त्वचा के लिए वरदान होते हैं। अगर त्वचा पर कील, मुहासे, दाग, सांवलापन, झुर्रियाँ जैसी स्किन प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं तो अब आपको घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। मैं आज आपके लिए दो असरदार फेस पैक बनाने की विधि शेयर करने वाली हूँ। आप इस वीडियो पर अंत तक बने रहिए ताकि आपसे ये ब्यूटी सीक्रेट मिस ना हो जाए। नमस्कार, NishaMadhurima Recipes में आप सभी का स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे आने वाले नए वीडियो की जानकारी तुरंत पाने के लिए बेल के बटन को भी दबा दीजिए। सदाबहार के पौधे दो प्रकार के होते हैं। एक में ये जामुनी रंग के फूल खिलते हैं और दूसरे पौधे में ये सफ़ेद रंग के फूल खिलते हैं। दोनों ही पौधे औषधीय गुणों से युक्त हैं, लेकिन दोनों पौधों में अलग-अलग मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। अगर आप सफ़ेद रंग की सदाबहार के औषधीय गुणों को जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए, मैं आपको इसकी वीडियो बनाकर ज़रूर शेयर करूंगी। चलिए जानते हैं कि सदाबहार के फूलों में ऐसे कौन से तत्व पाए जाते हैं जो कि हमारी त्वचा के लिए इतने उपयोगी होते हैं। ये हमें जानना बहुत ज़रूरी होता है। ऐसा नहीं है कि मैंने कहा और आपने इसे यूज़ करना शुरू कर दिया। हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि इसमें कौन सी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ होती है जो हमारी त्वचा के लिए उपयोगी है। आइए चलिए इसे जान लेते हैं। सदाबहार के फूलों में एंटीबैक्टीरियल और एंटीमाइक्रोबियल गुण होते हैं जो त्वचा को बैक्टीरिया से लड़ने में मदद करते हैं और त्वचा को स्वस्थ रखते हैं तथा एंटी एजिंग तत्व पाए जाते हैं जो त्वचा को बूढ़ा होने से बचाते हैं और सदा जवां बनाए रखते हैं। सदाबहार के फूलों से तैयार फेस पैक के इस्तेमाल से आपकी त्वचा हमेशा खूबसूरत और खिली-खिली नजर आएगी। दोस्तों, सदाबहार का वैज्ञानिक नाम केथारेंस रोजस है। इसे हिंदी में सदाबहार या सदाफुली कहा जाता है। मराठी में सदाफुली कहते हैं। अंग्रेजी में इसे पेरीविंकल फ्लावर या एवरग्रीन फ्लावर कहते हैं। संस्कृत में इसका बहुत ही सुंदर नाम है। इसे नित्य कल्याणी कहा जाता है, जो कि एकदम सत्य है।
आपके यहाँ इसे किस नाम से जाना जाता है, मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए ताकि बाकी लोगों को भी इससे लाभ हो सके। सदाबहार के फूलों से तैयार फेस पैक के इस्तेमाल से आपकी त्वचा हमेशा खूबसूरत और खिली खिली नज़र आएगी। चलिए जानते हैं इस फेस पैक को कैसे तैयार करना है। हमें सदाबहार के कुछ फूल ले लेना है, इन्हें साफ धो लेना है। अभी मैंने यहाँ ये छोटा सा कूटने वाला एक गैजेट ले लिया है। इसमें अभी हम कुछ फूल डालेंगे और इसे अच्छे से कूट लेंगे। इसका हमें एक पेस्ट बना लेना है। आप चाहे तो इसे मिक्सी में पीसकर इसका पेस्ट बना सकते हैं, लेकिन जब हम इस तरह से ताज़े फूलों से ये फेस पैक बनाते हैं तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव बनता है। देखिए, हमने इसे अच्छे से कूट कर इसका पेस्ट बना लिया है। इसे अभी हम एक कटोरी में निकाल लेंगे। इसमें हम जो महत्वपूर्ण इंग्रेडिएंट डालने वाले हैं वो है मुल्तानी मिट्टी। इस तरह से मुल्तानी मिट्टी के पाउडर का पैकेट आपको सुपर शॉप में आसानी से मिल जाएगा। अभी हम इसमें ये जो दूसरे इंग्रेडिएंट डालने वाले हैं ये है रोज़ वाटर यानी गुलाब जल। ये भी हमारी त्वचा के लिए बहुत अच्छा होता है। अभी हम इसमें तीसरी सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ डालने वाले हैं, ये है ग्लिसरीन। इससे हमारी त्वचा को नमी मिलती है। चलिए अभी हम फेस पैक बनाना शुरू करते हैं। इसमें हम आधा चम्मच मुल्तानी मिट्टी का पाउडर डालेंगे, दो से तीन चम्मच गुलाब जल डालेंगे, आधा चम्मच ग्लिसरीन डालेंगे। इसे अच्छे से मिला देंगे। अगर आपको ये थोड़ा गाढ़ा लगता है तो आप इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी या फिर गुलाब जल डाल सकते हैं। हम इसे तुरंत नहीं लगाएंगे, इसे हम पाँच मिनट के लिए साइड में रख देंगे। पाँच मिनट पूरे हो चुके हैं। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। अगर आपको ये थोड़ा गाढ़ा लगता है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी या रोज़ वाटर डालकर इसे एडजस्ट करके फिर लगाइए। इस फेस पैक को चेहरे पर कैसे लगाना है अब ये जान लीजिए। फेस पैक लगाने से पहले चेहरे को अच्छे से धो लेना है, पोंछ लेना है। इसके बाद फेस पैक लगाना है। आप चाहे तो ब्रश से भी इसे लगा सकते हैं। अच्छे से थोड़ा थिक लेयर हमें इसे लगा लेना है। देखिए हमने इसे अच्छे से लगा लिया है। अभी हम इसे पूरी तरह से सूखने देंगे। देखिए अभी ये फेस पैक पूरी तरह से सूख चुका है। इसे हम ठंडे या गुनगुने पानी से धो लेंगे। देखिए इसे लगाने के बाद त्वचा का रंग कितना निखर गया है, बहुत ही प्यारा कलर आया है और स्किन भी एकदम टाइट लग रही है। जब आप इसे अपने चेहरे पर लगाते हैं तो आपको इसका असर बहुत अच्छा दिखता है। इस फेस पैक का इस्तेमाल आप हफ्ते में दो से तीन दिन कर सकते हैं। चलिए अभी दूसरे फेस पैक बनाने की विधि जानते हैं। फिर से हमने थोड़े से सदाबहार के फूल ले लिए हैं, इन्हें धो लिया है। अभी हम ये जो कूटने वाला गैजेट है इसमें इन्हें डालेंगे और अच्छे से कूट कर पेस्ट बना लेंगे। अगर आपके पास समय ना हो तो आप थोड़े से फूलों को मिक्सी में पीसकर पेस्ट बनाकर फ्रिज में दो से तीन दिनों के लिए स्टोर कर सकते हैं। देखिए हमने इसे अच्छे से पीस लिया है। अभी हम इसे एक कटोरी में निकाल लेंगे। इसमें अभी हम दो बड़े चम्मच दूध डालेंगे। अगर दूध कच्चा है तो इसके रिज़ल्ट और भी अच्छे मिलते हैं। दूध हमारी त्वचा को पोषण देता है।
एक बड़ा चम्मच शहद डालेंगे। शहद हमारी त्वचा पर एंटी एजिंग का काम करता है, जो हमारी त्वचा पर झुर्रियाँ नहीं पड़ने देता है। एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी पाउडर एंटीबैक्टीरियल होता है, इसकी वजह से हमारे त्वचा पर कील मुहासे नहीं होते हैं और कील मुहासों के दाग भी निकल जाते हैं। इसे अभी हम अच्छे से मिला देंगे। अगर ये आपको काफ़ी थिक लगता है तो आप इसमें थोड़ा सा दूध ऐड कर सकते हैं। अभी हम जानेंगे इसे हमें कैसे लगाना है। फेस पैक लगाने से पहले हमें चेहरे को अच्छे से धो लेना है। अभी इस पर फेस पैक लगाना है। इस तरह से थोड़ी थिक लेयर लगानी है ताकि ये जल्दी से सूखे नहीं और चेहरे पर नमी बनाए रहे और इसका रिज़ल्ट भी अच्छा आए। अभी हमने इसे चेहरे पर अच्छे से लगा दिया है। इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। 15 से 20 मिनट पूरे हो चुके हैं। अभी हमें इसे धो लेना है। अगर ये नहीं भी सूखता है फिर भी हमें धो लेना है। आप ठंडे या गुनगुने पानी से इसे धो सकते हैं। हमने इसे वॉश कर लिया है। आप देख सकते हैं कितना निखार आ गया है। त्वचा एकदम मुलायम लग रही है और एकदम टाइट लग रही है। जब आप इसे अपने चेहरे पर लगाते हैं तो आपके चेहरे में भी इस तरह से निखार आ जाएगा। आपकी त्वचा बहुत सुंदर और मुलायम दिखने लगेगी। कील मुहासों के सारे दाग निकल जाएंगे, डार्क सर्कल्स निकल जाएंगे, साथ ही सन टैन भी ख़त्म हो जाएगा और आपकी त्वचा एकदम जवां और खूबसूरत दिखने लगेगी। आप इन दोनों फेस पैक को ज़रूर ट्राई कीजिए और आपको ये फेस पैक लगाने के बाद अपने चेहरे पर क्या फ़र्क दिखा है मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी ये ब्यूटी टिप्स मिल पाए। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। नमस्ते।